श्री कृष्णाय बयम्नुमा परमात्मा सच्चिदानंद घनश परूप है परमात्मा सत है परमात्मा चित है और वो आनंद है सत्का तात्पर्ज होता है जो त्रिकाला वाधित है जिसमें कभी भी किसी भी प्रकार का कोई भी कैसा भी परिवर्तन नहीं होता जो अपरिवर्तनी है जो नाश्वान नहीं है जो सत है सत्य है उसे हम सत्य कहते हैं और यह तो केवल परमात माहें दूसरा कोई सत्य नहीं हो सकता है सुबेरे हम भोजन बनाते हैं साम को बासी हो जाता है साम को भोजन बनाते हैं सुबेरे खाने लाइक नहीं रहता है परसों बूड़े हो जाते हैं परिवर्तनी संसारे मरतक को बान जायते यह संसार परिवर्तन सील है लेकिन परमात्मा में कभी भी किसी भी प्रकार का कोई भी परिवर्तन नहीं होता है बोलो जा स्री कृष्णा इसलिए इस भगवान का नाम सत है और परमात्मा का दूसरा नाम है चित चित कहते हैं प्रकाश को जो सूर्ज में भी रोष्णी देता है चंद्रमा को भी प्रकाश देता है तारा गणों में भी रोष्णी उसी की क्रपा से प्राप्त है जगत प्रकाश्य प्रकाशक रामू इसलिए उसका नाम चित है और आनंद स्वरूप तो वो है उसके नाम जपने से प्रमानंद की प्राप्ति होती है आनंद भी तो प्रकाला वाधित होता है महराज तीनों कालों में आनंद को कोई वाधित नहीं कर सकता जिसकी क्रपा से दुनिया बनती है जिसकी क्रपा से दुनिया पालित अनवरत चलती है और जिसकी ध्रक्टी टेड़ी होने जाने से सबसमाप्त हो जाता है बोलो जा सरी कर्शना जिसका नाम जब करने से तीनों ताप और तीनों पापों का विनास हो जाता है तापत्र विनास आए अध्यात्मिक ताप आदे दैविक ताप आदे भौतिक ताप कोई भी उसके सामने टिक नहीं पाते ऐसे परात्पर अक्रियस्तुर जगत नियंता जगदाधार स्री बाल कृष्ण प्रभू के चरणों में हम प्रणाम करते हैं बोलो जा स्री कृष्णा कियम प्रभ्रजंतमनु पेधम पेतकृत्यम गईपायनु विरहकातर आजुहाब पुत्रे तितन मयतयातर भूभिनेदू तमसर्भ भूतर दियम मुनिमानतो स्मी बगवान शुकदेब श्वामी के चरणों में वंदना की गई एक बात आपसे बिना किसी संकोच के अनिवेदन कर दूँ आप किसी भी सांस्त्र में देखें किसी भी ग्रंथ में देखें हमारे उपनिशदों ने परमहंस की दिन शर्जा कैसी होनी चाहिए परमहंस का जीवन कैसे होना चाहिए एक बीत राग संत की क्रिया शीलता कैसी होनी चाहिए उसका सत्प्रतिसत यदी कहीं दरसन होता है तो वो शुकदेब जी के जीवन में मिलता है बोलो जैसे कर शुकदेब जीवन में इतना सत्प्रतिसत नहीं मिल सकता है भगवान शुकदेब जीवन में कोई आस्रम नहीं बन बाया शुकदेव जी ने जीवन में कोई शिष नहीं बनाया भगवान शुकदेव ने कभी द्रब्य को रखना तो क्या चुआ नहीं भगवान शुकदेव ने चार अंगुल की कौपीन के अलाबा दूसरा कोई वस्तर जीवन में पहना नहीं केबल चार अंगल की लंगोटी और वह भी पिता की आग्या मिली थी भागवत अध्यान के समय इस लिए नहीं तो पहले तो वो भी नहीं पहनते थे एकदम दिगंबर किसी के परती ना इर्शा ना किसी के परती लगाव ना किसी के परती द्वेस जिसको हम लोग कहते हैं देहा ध्यास की निवर्ती देह में रहने के बाद भी व्यक्ति देह से दूर कैसे रहे शरीर में रहने के बावजूद व्यक्ति सरीर से अलग कैसे रहे इसका सत्प्रतिसत यदि कहीं दर्शन करने को मिलता है तो वो शुकदेव स्वामी जी के जीवन में मिलता है और आप आस्तिल करेंगे भगवान शुकदेव ने जब परिक्षित को कथा सुनाई तो उस कथा में शुकदेव जी के पिता जी बैठे शुकदेव के बाबा बैठे ऐसा लिखाए भगवान सुकदेव के पर बाबा में थे और उनके पर पर बाबा वसिष्ट जी बैठे नारायन के वेटां ब्रम्हा ब्रम्हा के वेटां वसिष्ट वसिष्ट के वेटां शक्ति शक्ति के वेटां परासर परासर के वेटां वेदव्यास और वेदव्यास के वेटां भगवान शुकदेब तो शुक्देव जी के पूरवजों की समस्त पीड़ियां बैथी है शक्ती को छोड़ कर उस सभा में भागवत के रचेंटा जरूर वेदब्यासें ध्यांग से सुनना भागवत की रचना जरूर भगवान वेदब्यासने की है लेकिन भागवत को जितना जीवन में शुक्देव स्वामी ने उतारा है उतना वेदब्यास भी उतार नहीं पाए बोलो जासरी कर्श्म इसलिए भगवान शुक्देव का स्थान इतना उंचा हो गया और वे परमहंस स्रोमनी हैं वो बीट राग हैं ऐसा कुछ वो करते हैं ऐसा नहीं व्यक्ति का चिंतन करते हैं मन जब आत्मा पर केंद्रित हो जाता है और चिंतन करते हैं जिसका मन गोविंद के चरणों में निमतन हो जाता है पिर सरीर के क्रिया कलाप अपने आप छूट जाते हैं उसी को हम लोग कहते हैं जीवन मुक्त परमहंस और ऐसा जीवन मुक्त परमहंस भगवान शुक्रेव हैं ऐसा शश्लोक में बरनन करते हैं कियम प्रब्रजन तमन पेतम पेत कृत्यम हमारे डाड़ी आगई इसमें सेविंग करनी होती है रोज सुबेर रोज सुबेर लोग बैठ जाते हैं जिसके आती नहीं उसको करने की जरुवत क्या बाल लंबे हो जाते हैं तो हर दो मेने बाद छटाने पड़ते हैं मुझे जब बेढ़ंगी हो जाती है तो केंची से सेट करनी पड़ती है जिसको आती नहीं उसको सेटिंग की जरुवत क्या संसकारों को संसकृत करने की जरुवत कब पड़ती है जहां संसकार है नहीं और सामाजिक ब्याबहारिक संसारिक संसकारों का जहां प्रवेस ही नहीं है संसार की मर्यादा की जहां अंतिम सिद्धी है वहां से बीतराग भगवान शुकदेव की प्रतम सिद्धी का सुमारम होता है इसलिए उनके बारे में लिखते हैं जिनका भी जन्यू भी नहीं हुआ जो जन्म से सन्यासी है जिनको सन्यास लेना नहीं पड़ा जिनको परमंस की दिक्षा लेनी नहीं पड़ी जो जन्म से सन्यासी है और जन्म से सन्यासी है इसका उदाहरन क्या है इसको देखा किसने कि ब्यास जी जब पीछे पीछे जाने लगे पत्र पत्र कह रहे थे तो ब्रक्ष हसने लगे ब्रक्ष हसना है तरवह अभिनेदू ब्रक्ष बोले महराज किसको पत्र कहते हैं आप ये तो परमांस है ये तो जानता ही नहीं पिता कौन होता है, पित्र क्या होता है, पत्वी पत्वी का संबन्द क्या है, दुनिया के क्रिया कलाब क्या है, ये तो सब से उपर उठा हुआ है कितनी बार आप इसके पुत्र बन चुके कितनी बार ये आपका पुत्र बन चुका कौन जानता है ब्यास जी बूले क्या कह रहे हो तुम बन नहीं कह रहे हैं तो आगे जाकर देख लो आगे ब्यास ने देखा तो कुछ महलाई इस्तनान कर रही थी सरोबर में कुछ रिशी कुमारी काई नहा रही थी हाँ नवजुबती और सुकदेब जी तो एक दिगंबर थे उस समय तो कौपीन भी पहनते नहीं थे और सोलस वर्स की अवस्था है और भागवत में तो लिखा कि कामदेब के समान संदर थे भगवान शुकदेब बोलो जैसरी के वो इस तरियां तो नहाती रही है उनको कोई प्रबलम नहीं कोई असर हुआ ही नहीं और व्यास जी को जैसी देखा पीछे पीछे भगवान बेदब्यास आ रहे हैं वो समनारी तुरंट निकल करके आई और निकल कर बस्तर पहने और हाथ जोड़कर बोली बाबा माव कर देना हमने आपको देखा नहीं था गैसमिका सुनो मेरा सोलह वर्स का परम शुंदर बेटा शुकदेब तुमारी आँखों के सामने से निकल गया तुम्हें संकोच नहीं लगा बेटी और मैं तो तुम्हारे दादा पर दादा के समान हूँ फिर मुझे देख थर कितना संकोच क्यों हूँ तो निस्त्रियों ने जबाब दिया था परतमसकंद में बरनना आता है बाबा ये बालग तो आपका जानता है निस्त्रियों पर उसके संबन्द क्या होते है ये तो परमान से है कोई हजार बस्तर पहल तो भी निर्बस्तर है और कोई निर्बस्तर हो तो भी निर्बस्तर है इधर तो फरक पढ़ता ही नहीं तो शुकदेब जी की सिस्थिती को जानकर के लोटकर चले गए थे तम सर्भूत हरदेम मुनि मानत औसमी ऐसे सर्भूत हरदे भगवान शुकदेब के चरणों में हम प्रणाम करते हैं वंदन करते हैं देखो अब इससे पावन तो कोई भूमी नहीं हो सकती गिर्राज महराज की तरहती में और आप देखना कभी अवसर मिले तो कथा सुनने के बाद या कथा से पहले इदर थोड़ा निकल जाना गिर्राज की तरहती में और थोड़ा और उधर की और चले जाना और उसकिसी ब्रक्ष के नीचे बैठ करके दस मिनट आँखें बंद कर लेना इस व्यास मन्ज से कहता हूँ दस मिनट आँख बंद तुमने करी गोविन्द का स्मर्ण करके तो तुम्हें लगेगा कि मुरली धर गउच राते हुए इधर अभी अभी गया है बोलो जासरी कृष्ण ये वो भूमी है प्रणाम ने शौनका जी रिशी उनको बोलते हैं ब्रामने सब सुट जी को आया जान करके सब ने उनको प्रणाम किया बंदन किया सुट जी बोले देखो आप लोग ऐसे प्रणाम करते मेरे को संकोच लगता है मैं तो बिलकुल बालक हूँ आप लोग ज्ञान ब्रद्द हैं आप लोग आयू ब्रद्द हैं फिर मेरा इतना सुनमान क्यों शौन का दिरिसी उनका आप ब्यास जी के सिस्च हैं और सबसे बड़ी बात हैं आप शुकदेब भगवान के गुरु भाई हैं तो शुकदेब जी की संनिधी जिसको मिली है ब्यास जी के दोरा मंत्र जिसको मिला है वो तो महापुर्ष है और सुत जी आप केबल महापुर्ष नहीं हैं हम तो ऐसे मानते हैं कि अग्यान अद्वां तवित्भंस कोट सूर जिसम अप्रभर सूता अख्यागी कथासारं ममकर्न रशायनं ये मनुस्च के अंतकर्ण में मनुस्च के खरदे में जन्म जन्मांतर के अग्यान अंदकार की अंधेरी बरी हुई है अंधेरा है हमारे अंतर खरदे में और उस अग्यान के अंधेरे को दूर करने के लिए सूत जी कोट सूर्ज समप्रभः आप करोड़ों सूर्जों के समान हो इसलिए आज आप से कुछ पूछने का मन हो रहा है दुनिया के लोगों को हम देखते हैं तो बड़ा क्लेश होता है मन में एक तो संसार में लोगों के जीवन का बरोशा नहीं है मैं आपको कथा सुना रहा हूँ सबा तीन बजने बाले हैं लेकिन तीन बज कर बीस मिनट पर में सुना पाऊंगा इसकी कोई गारंटी है कोई भरोशा है एक संका जिस मनुफस के जीवन का भरोशा नहीं है और जो टाइम मिला है उसको बेकार के कामों में हम लोग बरबाद कर रहे है ऐसे लोगों को सिक्र भगवान से मिलने का सहजितम तरीका क्या है और ऐसा साधन हमको बताओ कि स्रेयसाम्यद्ववेस्रेयः पावनानाम्च पावनम् कृष्ण प्राप्ति करम सश्वत शाधनम् तद बदाधुना जो स्रेष्ट में भी परम स्रेष्ट है उत्तम में भी परम उत्तम है और गोवन से मिलने का जो सरबुच साधन है वो हमको बताईए एक बात बताओं महत्माओं के पास जाकर फालतू बात कभी मत करें करी लोग संतों के पास जाते हैं बाब जरां ये चोटा बाला बेटा है न वो संता नहीं है आप कुछ करपा कर दो आजकल हमारे ये बड़े टेंशन में रहते हैं वो सीयर्ट में न थोड़ा गडबन हो गया था न तब से सोते ही ने दो दो गोली नीठ की खाते हैं अच्छा और बोरे सासू जी से भी आजकल प्रोबलम चल रहा है तो मात्मा ने सासू जी के सासू जी के पड़ोसियों के सामने वालों के सब जंजटों को दूर करने का ठेका ले रखा है क्या? बोलो जैसरी कृष्ण देखो ध्यान से सुनना तुम्हें दुख भी मिलेगा तुम्हारे कर्म से और सुख भी मिलेगा तुम्हारे कर्म से किसी के पास कोई जादू की छड़ी नहीं है और यदि कोई दावा करता है तो हंडेल परसंदी करपा कर दें तो तुम्हें परमात्मा से मिला सकते हैं ये काम सिवा संद के कोई नहीं कर सकता है लिखा है ऐसा किसी को संसार की कि चिंता मनिर्लोक सुखम स्वरत्रु स्वर्गसं पदम प्रयक्षति गुरुप्रीतो बैपुन्ठं योगि दुरलभं ऐसा लिखा किसी को संसार का सुख चाहिए तो चिंता मनी मिल जाए पारस मनी मिल जाए पारस मनी को लोह से लगाओ सोना बनाते जाओ और स्वरत्रु स्वर्ग संपदम स्वर्ग में एक व्रक्ष होता है उसे कल्प व्रक्ष बोलते हैं और कल्प व्रक्ष के नीचे बैठ करके जो सोचो वो पूरा हो जाता है ऐसा लिखा लेकिन चिंता मनी पारस मनी और कल्प व्रक्ष स्वर्ग का ये महान व्रक्ष भी तुम्हें गोवंद से नहीं मिला सकता है परमात्मा से नहीं मिला सकता है यदि गुरु प्रसंद हो जाए संत प्रसंद हो जाए तो ये काम जो वो नहीं कर सकते हैं वो केबल संत कर सकता है बो जी को किसी ने दुकान बांदी है ठीक कर दो हम इसमें बेश्ट कर देते हैं बोलो जैसरी कर्शित हाँ बोलो महराज वो क्या है ठीक ठाक सब चल रहा था पड़ोसी की नजर लग ज़ी लगता है मुझे अब बिचारे बोले महात्मा नजर गुजर में अपने हुसैनर जी को बेश्ट कर देते हैं लेकिन संत करपा कर दे तो तुम्हें गोविंद से मिला सकता है और ये काम दूसरा कोई नहीं का सकता है इसलिए महात्मा के पास जाकर सिवाए सत्संग के सिवाए आत्म कल्यान के सिवाए और प्रभू से मिलने के अलाबा कोई काम की बात करोई मत ये बरशाने में जब थोड़ा आगे चलते हैं थे एक पोखर एक माशरोबर बनाए वाएक संत रहते थे और महत्मा जी का पंजाबी सरीर था पंजाब के जन्म था उनका बड़ा भजन करते इसने में बहुत चोटा था तो मैंने देखा कि उन महत्मा जी के पास कोई आदमी जावे वो ऐसे चुक्चा बेटे दे तक जोपड़ी में और दिन बर भजन करते थे आप गए कि वह आए हो बाबा दर्सन करने आये थे कोई समस्चा थी दर्सन कर लिया जी जाओ एक सेक्रिन आप रुक नहीं सकते और यदि उतना कहने पर आप नहीं गए तो महत्मा अपने चरनों के खड़ामू उठा कर अपने सुरु पे मारना सुरु कर देता और तब तक मारते जब तक आप चले नहीं जाते और यदि आप उनके सामने पहुंचे और बोले गोविंद का कुछ नाम जैसे कृष्णिया रादे रादे बोले उचते क्यों आए हो बोले बाबा गोविंद से मिलने का कुछ उपाए बता दे और बढ़ जा और फिर जो सत्संग चलता महराज घंटों घंटों तक वो महत्मा भगवद्धिन रचा ऐसी सुन्दर सुन्दर कथाएं बताते और जहां आपने का कोई समझ जाएं कुछ पूछ पूछ ना था पूल जाएए क्यों कि वो जानते कि उसमें तुम्हारा समय तो बरबाद हो रही है मेरा समय भी बरबाद हो रहा है तो संतों के पास जाकर तो यही प्रश्ण करो कि गोविंद कैसे मिलता है कनहियां से मिलने का सहजितम तरीका क्या है अच्छी बात पूछी आप लोगोंने महराज ये मनुस्य का जो जन्म है वो जन्म तो बस ऐसे ही है काल के गाल के मुख में बैठे हम लोग कब क्या हो जाए कौन जाने काल अब ब्याल मुखक ग्रास अत्रां से निर्ना सहे तबे स्रीमत भागवतम सास्त्रम कलो की रेन भाशितम काल रूपी अजगर सांप के मुखके ग्रास बने हुए हम लोग एक्षण का भरोशने एक्षण का कौन जाने कि स्वास स्वास पर क्रिष्ण भजे कि स्वास स्वास पर क्रिष्ण भजे ब्रता स्वास जन खोई ना जाने या स्वास की आवन हो इन हो भगवान शुकदेब जब परिक्षित को कथा सुना रहे थे तो अमरत का करस लेकर देवता भी आये थे भगवान शुकदेब जब सुना रहे थे कथा और देवता लोग अमरत का कलस लेकर आगए शुकदेब जी ने कहा कहिए बोले महराज क्या कर रहे आप शुकदेब जी बोले परिक्षित को साथ दिन मरने का शाप लगा ने जी शुकदेब जी इनको भागवत रूपी कथामरत पान कर आ रहे कहिए इंदर जी बरुन जी यम जी कुबेर जी सूरत जी चंदर जी इंदर जी सबरे जी कैसे आया आज सुकार जी कुशला सुरा देवता बोले हम तो एक निवेदन करने आये थे तो हमारे हाथ में जो एक घड़ा है न जी इसमें स्वर्ग का अम्रत भरा है और इसी अम्रत को पानी के लिए संसार में लोग बड़े-बड़े प्रयास करते हैं कोई भैरों जी की नाक से चनोरी चिपकाता है तो कोई भैरों जी को विदेशी मजरा पिला देता है अम्रत को पाने के लिए करते हैं मारा यहीं अम्रत है घड़ा में जो भरा है तो हम आप से यह कहने आए थे कि वो जो परिक्षित को आप पिला रहे हैं न वो हमको दे दे अब क्या है कि उसको पीने से संसार भैसे हम मुक्तो हो जाएंगे इस संसार का बैब बड़ा बिचित्र है जो च्छरन सील है उसको संसार कहते है और हमारे पास में जो ये अम्रत है ना ये सर्ग का ये परिचित को पिला दो तो सर्प के भैसे उनको मुट्टी मिल जाएगी साप नहीं काटेगा और काटेगा भी तो अम्रत पिएगा असर ही नहीं हो इतना ही करना था आपको तो खादली अजला बदली करनी भगवान शुकदेव संकर के गंभीर हो गए और मन में सोचा कि इनको भागवता अम्रत का पान करा तो देता पर इन्होंने स्वरग स्के अम्रत से भागवत-अम्रत की जो तुलना कर दी वो मुझे बिलकुल पसंद नहीं है क्यों क्योंकि न कि न ब्यक्षी मुद्ध का अम्रत है वो यक्ति को अमर नहीं बनाथा ध्यान देना गीता में योगे स्वरकृष्णा आदेश करते हमने कुवा बन बाया धरमशाला बन बायी ये काम किया ये पुन किया वो किया नाम का पत्थर लगबाया नेंपलिट लगबाया है इसका फल होता हम स्वर्ग में जाएंगे और स्वर्ग में जाकर के वहां के सुख को भोगेंगे और रोज हमको हमारी एफडी के हिसाब से ब्याज के रूप में अमर्ग पीने को मिलेगा पका कितनी अब्डी जमा हैं बोले इतनी धरमशाला हैं इतना अदान किया है इतना ये किया है अच्छा इसके अनुपात में कितना अमर्क रोज मिलना चाहिए बोले पांस ग्राम रोज मिल सकता है साड़े तीन ग्राम रोज मिल सकता है मसनद लगी हैं गदे बिचने अपसराई नास रही हैं मर्दंग बज रही हैं अपन थोड़ा पांस दस ग्राम अम्रत रोज पी लेते हैं क्योंकि तरह अपडी जमाए जाता है पुन्ड की अब अपडी धीरे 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 कम होती जाती है फिर क्या होता है बोले अक्षीन एक उन्य मर्त लोक अम्शंती और जैसे हमारा पुन्यक्षीन होता है हमें फिर मुत लोक में गिरना पड़ता है अरे भाई काई को गेर रहे हैं आप ये बड़ी मकमल की मसनत थी मकमल के गद्दे थे बोले फिर कमा के लाओ बापस आना बोलो जा स्री क्रिश्न तो पुनर पी जननम पुनर पी मरनम पुनर पी जननी जठरे सेनम ये बार बार जम लेना बार बार मर जाना बाल बार माता के गर्भ में आना इससे छुटकारा सर्ग का अम्रत कभी नहीं दिलाता है लेकिन भागवत अम्रत का जिसने पान कर लिया वो तो यदेगत्वाना निवर्तंते तद्धाम परममम उसको वैकुंठ मिल जाता है जहां जाने पर कभी आवा गमन होता ही नहीं उसकी प्रात्ति करा देता है ये भागवत अम्रत और उस भागवत रूपी अम्रत से ये ये ये ना समझ देवता, तुल्ला करते हैं, अपने स्वर्ग के अम्रत की, शुखदेब जी को अठा नहीं लगा, हाँ, ऐसा लिखाए, पर शुखदेब जी ने ये बात सुनी, और इशार कर दिया, नो एड्मिशन, बोलो जैसे कि शुखदेब जी, आपका प्रवेश्या नहीं होगा, इस भागवत मंदत में आप प्रवेश्या नहीं कर सकते, और आपको हम ये भागवताम्रत नहीं दे सकते, वला क्यों, वला अभक्तान स्थांश विग्याय ना ददौस कथाम्रतम, इसके लिए तो भईया, अधिकारी बनना पड़ता है, बिना अधिकारी के नहीं मि देवताओं के प्रेशिदेंट हैं ब्रह्मा जी, और देवताओं के प्राइम मिनिस्टर हैं इंदर जी, इंदर महराज है ने प्राइम मिनिस्टर है, अब अलग-अलग चीज घिरों ने बाट रखी है, कुवेर जी वित्त मंत्री है, बरुन महराज जल मंत्री है, हाँ, औ बोलो जा स्रीकृष्ण सबको अलग बाट रखा है ब्रह्मा जी प्रेशिदेंट है इंद्र महराज प्राइम मिनिस्टर है और यह पवन महराज जो हवा मंत्री है बोलो जा स्रीकृष्ण हां सूरद महराज बिद्वित मंत्री है हां यह समय लग लग बिभाग बढ़ रहे हैं अब इन्होंने जाकिन के ब्रह्मा से शिकायत कर दी देखूं जी बहुत बड़ा अपमान हुआ है तुम्हारा जी एक इस्थिती हो गई बोलो जा स्रीकृष्ण ब्रह्मा ने का बात पूरी बताओ हजी हम पीतामर धारी हम मुकुट धारी हम कुंडल धारी हम ये धारी हम बो धारी हम तुरसूल धारी हम बद्र धारी अरे बोलो ना आगे हुआ क्या होना क्या था वो अमर्त पिला रहे थे परिक्षित को कथामर्त हमने बोल दिया थोड़ा अदला बद्री कर दो अब वो नंगा बाबा एक लंगोटी पहन कर बैठा हम पीतामर धारी हों से बात भी नहीं किया और यह से बोल दिया जाओ हमारा अपमान होगा है देवतालू ब्रह्मा जी से इतनी बात कर रहे थे महराज कि घंटे घडियाल बज रहें संक बज रहें ब्रह्मा बोले घंटा का बज रहें ये घड़ियाल कौन बजा रहा है देखे तो स्वर्व की बगल में से परिक्षित महराज बिमान में बैच के जा रहे है तो राग्यो मोक्षम तदा अभिक्षव पुराधाता पिविस्मिता दाता माने ब्रह्मा ब्रह्मा ने देखा ये तो परिक्षित राजा अरे ये तो अभमन्यू का बेठा वो पंड़मों का पोता परिक्षित है देवताबल यहीं तो गय थे हम अभी और वो बाबाई तो पिला रहा था उनको नंगा बाबाई शोले वर्स का बच्चा हमने कहा तो मना कर दिया हमको दिया ही नहीं भागवताम मर्त पिला रहा था और साथ में तन मुक्ती यह तो बैक्षूंट जा रहा सी थे देवताओं ने परिक्षिंद महराज को प्रणाम किया बंदन किया ब्रह्मा जी महराज ने तराज़ू मगाया महराजम पतराज़ू के एक पढ़ पर भागवत जी को रखा और दूसरे पढ़ पर दुनिया के साधनों को रख दिया देख लो और जैसी ब्रह्मा ने तोला एक पल्ली पे तो सब साधन थे नाक बंद करना, समाधी लगाना उल्टे लटक करके तब करना इतने पानी में खड़े हो करके तब अस्चा करना हवा पी के रहना ये सब साधन है इन सब साधनों को ब्रह्मा ने एक पल्ली पे रखा और स्रीमत भागवत जी को दूसरे पल्ली पे रखा और जैसी ब्रह्मा ने तोला तो लिखा है भागवत का पल्ला नीचे को चला गया सब साधनों का पल्ला उपर को चला गया अरे जिसमें भजन होगा वोई तो नीचे रहेगा हलका तो उपर ही जाएगा ब्रह्मा जी महराज तो एक दम देखते रहे गए देवता बोले कुछ निरने हुआ क्या कर रहे थे आप क्या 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 समझे हम ब्रह्मा ने देवताओं को ऐसे बुलाए बोले अरे पागलो ये किताब नहीं आए ये भागवत पोथी नहीं है किताब नहीं है ग्रंथ नहीं है देवताओं बोले तो क्या है बोले ये तो मेरा साक्षात गोविंद है बोलो जाश्री कुछ यह तो साक्षात का नहीं आए मुर्ली धर है श्रीमत भागवता क्योयं प्रत्रक्षक क्रिश्न एवही तो मैंने रे भगवत रूपम सास्त्रम भागवतम कलवु भागवत साक्षात क्रिश्न है अब तो देवत्ता लोगों ने महारा प्रणाम करी दंडवत करी वोल हम तो अतिकादिकारी बास्तम में नहीं थे वही भागवत में आपको सुनाओंगा रिशियो ब्रह्मा जी से सुनी थी नारद महराज ने लेकिन सप्ता स्रवन की विधी सनत कुमारों से सुनी भागे जा और जा रहे थे नारद जी महराज सनत कुमारों ने पूछे विश्वर नारधी ने पूरी स्थिति बता दी तो मैं तो यहां गया था हरी शेट्र में कुर्जद्र में स्वेत बंध में रामेश्वर में पर मुझे कई शान्ती नहीं मिली ऐसा हो रहा है ऐसा हो रहा है सास्त्र विरुद्ध धर्म विरुद्ध पर ब्रंदावन में जम्में आया ब्रजमंदल में आया तो कुछ अजीव लगा मुझे मा क्या देखा बोले भक्ती माता जो हैं वो तो 16 वरस की बन गई है और भक्ती के बेटे जो ग्यान बैराग्यें दोनों बूड़े हो गए मुझे से बहुत कहा मैंने सब विधी बताई कल जुख के बारे में गीता पाठ किया बेद पाठ किया बेदान्त पड़ दिया लेकिन उधर कुछ असरी नहीं होता माराज पर आकास मानी ने कहा कि ग्यान बैराग्ये के बुढ़ापा को मिटाना है तो सतकर्म करना होगा वो सतकर्म में आप से जानने के लिए आया हूँ तो सनत कुमारों ने कहा नारज जी सतकर्म सूच को नूनम ग्यान यग्यस मृतो बुधई देखो ये बात तो आपको माननी ही पड़ेगी कि सतकर्म की स्रिष्ठता केबल सतसंग में है और किसी में है नहीं सतकर्म का जो पक्खा स्वरूप है वो सतसंग ही सतमाने अभिनासि परमात्मा का जो संग करा दे वो सतसंग है और जरा ध्यान से सुने सतसंग करने वाले व्यक्ती के मन में टेंशन नहीं होता सतसंग करने वाले व्यक्ती के मन में चिंताएं नहीं आती सतसंग करने वाले व्यक्ती के अंतर मन में कभी भय नहीं रहता सतसंग करने वाला व्यक्टि किसी भी परिष्टिती में कभी घबडाता नहीं है वो अंदर से strong बन जाता है अंदर से मजबूत बन जाता है किसी भी परिष्टिती को मुस्कुरा कर के जी लेना उसकी आदत बन जाती है और यह कब होगा ये तभी होगा जब आपके मन में ये बात बैठ जाए कि गोविंद 24 घंटे मेरे साथ है और उसी का नाम सत्संग है अभी मैं आपसे निवेधन करना था सत्माने अविनासी परमात्मा तो अविनासी परमात्मा को जो अहरनिस संग करा दे वही तो सत्संग है जो तुमें कभी अनुभव न होने दे कभी जानने ही न दे कि वो मुझसे एक पल के लिए दूर है तू सोचले मन में कृष्म है तेरे तन में हैं सब जगह भगवन क्यों ढूड़ता बन में इस विश्वास को जो अंतर हरदय में जाग्रत करा दे वही सत्संग है तो सत्कर्म की पूर्णता सत्संग में ही है और भागवत में तो यहां तो लिखा है कि साथ दिन तुम यदि भागवत के नियमों का निश्ठा से पालन करते हुए सुनो तो आठमें दिन से तुमारे जीवन में परिवर्तना जाएगा और ऐसा होता है और ऐसा हुआ है और मेंने होते देखा है प्यार से बोलो जैसरी कृष्णे बोले मारा जी हम तो फकड बाबा ठेरे अब कहां सत्संग कहां भागवत करें और आप भी फकड और हम भी फकड भागवत करते हैं तो पंडाल बनाना पड़ता है नीचे फर्ष बिछाने होते हैं और भक्त लोग आमें तो प्रसाद की बिवरस्था करनी पड़ती है ज्यादा कुछ नहीं तो थोड़ा मीठा पानी पिलाना पड़ता है हैं हमारे पास भी पीतांबरा के अलावा कुछ नहीं है और सुनत कुमार जी आप पर तो लंगोटी के अलावा कुछ नहीं है यह सुनत कुमार चारों भाई खाली कौपीन पहनते थे और कुछ नहीं बोले देखो हर इद्वार में आनंद बन में एक बटबरक्षए है गंगा किनारे काफी सीतलता रहती है नीचे वालू ठंडी रहती है नीचे एक चबू तराय मौह अपनी ब्यासगदी बन जाई और जब वालू ठंडी रहे तो फरस बिचाने की ज़रुवत नहीं जी एक और बार प्रशाद बोले इतना सुन्दर बगी चाहे तो फलतों मिलेंगे और पानी बोले पानी कौन पिये अमरत बहरायन गंगाजल यह पियेंगे सब लोग तो आप कर देंगे ने कथा सुन्द कुमार बोले हम और दूसरा काम करते ही नहीं है बोलो जासरी कृस्ट तो व्यासगदी बन गए सुन्द कुमार जी बैठ गए नारग जी महराज ने भी सामने मुख्य यजमान बन करके बैठे नारग जी यदि यजमान ग्रहस्त है तो पत्नी को दाहिनी तरफ बिठा के बैठो और यजमान यदि बेरकते हैं अकेले बैठो अब तो सुन्द कुमार जी कथा कर रहे हैं बड़े बड़े संत महात्मा ग्यानी मुनिंद्र सब दोड़ पड़े भजनानंदी गुफाओं से निकल निकल के आए भागवत हो रही है अरे संत कुमार जी कथा सुना रहे है और और नारग जी कथा कर वा रहे है शंतों की भीड लगने सुरू हो गई और संत कुमार जी महाराज के सामने बोलो जैस्री कृष्ट मेरी द्रग दीनिता नहीं है यादिनों की तुम्हें ही दरखार अवन ही है यादिनों की तुम्हें ही दरखार अवन ही है क्या वह सभाव पहला सरिकार अवन ही है क्या वह सभावी पहला सरिकार अवन ही है वह सुन्दर पंग्तियां है विन्दू जी का पद है हमारे रास्ति के महान सुकर दोष्ठामी विन्दू जी पाते पिजिसे रिदे से आस्त्रे अनात लाखों पाते पिजिसे रिदे से आस्त्रे अनात लाखों गीद को गले से लगाया शवरी को सनमान दिया सरवंद रिशी को कितना आदर दिया पत्तों को हर्दे से लगाया क्या मोहदे अब दया का भंडार नहीं है पाते पिजिसे रिदे से आस्त्रे अनात लाखों पाते पिजिसे रिदे से आस्त्रे अनात लाखों क्या मोहदे दया का भंडार नहीं है क्या मोहदे दया का भंडार नहीं है क्या मोहदे दया का भंडार नहीं है क्या मोहदे दया क्या मोहदे दया क्या मोहदे दया का भंडार नहीं है क्या मोहदे दया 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 कर दो कर दो कर दो जिससे की दिजे सुदामा त्रही लोग के पागया था जिससे की दिजे सुदामा त्रही लोग के पागया था क्या उस उदारता में कुछ सार अब नहीं है क्या उस उदारता में कुछ सार अब नहीं है क्या वह सुदाम पेले ला सरकार अब नहीं है क्या वह सुदाम पेले ला सरकार अब नहीं है तोड़े थे द्वार कांसे किस पर अधीर होकर परमात्मा भक्त की आँखों में आँश्म सहन नहीं कर पाते एक बिंदु योगी गोविंद की इसमर्ण में निकला तो गोविंद रह नहीं पाते सुंगरपंती बिंदु जी महनाज करें तोड़े थे द्वार कांसे जिस पर अधीर होकर तोड़े थे द्वार कांसे जिस पर अधीर होकर उस अस्र बिंद से दी क्या प्यार तब नहीं है क्योंकि क्या बहर सबाब पहला सरकार तक नहीं है क्या बहर सबाब पहला सरकार अधीर है क्योंकि दीनों के बास पे क्या दरवार अधीर है सरकार अधीर है सरकार अधीर हो तक नहीं है जिससे कि दुज सुदामा त्रैलो के पा गया था क्या उस उदार तामें कुछ सार अब नहीं है पाते थे जिस हर्दे से आफ्रे अनाथ लाखों क्या वह हर्दे दया का भंडार अब नहीं है दोडे थे दुआरिका से जिस पर अधीर होकर उस अस्वर बिंद से भी क्या प्यार अब नहीं है इतना तो हमारा अधिकार कहने का है और यह प्रेम में चलता है परमात्मा की उधारता में कोई कमी नहीं है हमको मागने ही नहीं आता है बड़ी संदर पंती कही है एक जगे एक तरप है देने वाला वो उदार दानी और एक तरप है हम मागने वाले कंजूस भक्त यही तो उंतर है मुक्तिप प्रदाता से दुनिया के जंजटों से निवारन कराने वाले से हम दुनिया मांते हम संसार मांते इसलिए पचरते चले जाते हैं आत्मदेब जी महराज का बेटा दुन्दुकारी कितना अनिष्ट कारक काम करता अकाल मृत्यू हो गई प्रेत मन गया प्रेत मन कर पड़ा और गोकर्ण महराण ने सूर्ज देव की आदेश का पालन करके जब भागवत की कथा करी और कहते हैं धुन्दुकारी बास की गरंथियों में आके बैठ गया ये साथ गरंथियां क्या हैं अविद्या, अश्मिता, राग, द्वेश, अभिनिवेश, अहमता और ममता यही तो सब्त गरंथियां और साथों गरंथियां जब खुल गई और धुन्दुकारी उसमें से दिप पे रूप लेकर के निकला ऐसी कथा आती है भगवान के धाम से सुन्दर बिमान आया और जैसी बिमान में बैठ करके वो चलने लगे तो गोकरण की महराज ने व्यास गद्दी से पूछ लिया सुनिए गट पूछना था कि अध्याई बबह बस्षंती स्रोतारो ममनिर्मला आनी तानी विमाना